हेलो फ्रेंड्स किसी जी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी होस्ट सुनीता तो दोस्तों आप मैं ट्रोस में रहते हैं या छोटे सहर में आपके आज पास बहुत सारे स्कूटर्स मिल जाएंगे इंडिया में कुछ लास्ट इडिकेट से गेरलेस स्कूटर काफी पॉप प्राइज आदी को देखते हुए आपके लिए टॉप 10 इस्कूटर लेकर आए हैं जिससे आप अपने लिए एक अच्छा और बहतर इस्कूटर ले सकते हैं तो चलिए इन इस्कूटर के बारे में हम आपको बताते हैं रैंक 10 पर हमने हीरो की स्कूटर को रखा है हीरो डुएट ऑक्टूबर 2015 में लाँच की गई इस स्कूटर का एक सोरूंग प्राइज चगन हजार साथ सो बीस रुपे है इसकी टॉप स्पीड 85 किलोमेटर पर आर्स है और इसका माइलेज 45 किलोमेटर पर लीटर है यह 6 इसका क्रेब वेट 115 केजी का है रैंक 9 पर यामा की स्कूटर को रखा गया है यामा सिगनस रेज जी आर एप्रिल 2016 में लाँच की गई इस स्कूटर का एक सोरूंग प्राइज 57,207 रुपे है इसकी टॉप स्पीड 86 किलोमेटर पर आर्स है इसका माइले 66 किलोमेटर पर ली है ये फोर कलर वेरियंट में आती है इसमें 113 सीसी का सिंगर सिलिंडर एयर कूल इंजन दिया गया है जिसका मैक्सिमम पाउर 7.10 बह्प और मैक्सिमम टॉर्क 8.10 एनम है इसका क्रेब वेट 105 केजी का है पर आती है होंडा नवी फर्वरी 2016 में लॉंच की गई इस स्कूटर का एक सोरूम प्राइस 43,433 रुपे है इसकी टॉप स्पीड 81 किलोमेटर पर आर्स है इसका माइले 55 किलोमेटर पर लीटर है ये 5 कलर्स में आती है इसमें 109.19 सीसी का इंजन है जिसका मैक्सिमम पाउर 7 7.72 बीएचपी और मैक्सिमम टॉर्क 8.96 एनेम है इसका क्रेब वेट 101 केजी का है इसमें पर आती है होंडा एक्टिवा आई जून 2013 में लॉंच हुई इस स्कूटर का एक सोरूम प्राइज इंग 51,112 रुपे है इसकी टॉप स्पीड 83 किलोमीटर पर आर्स है इसका माइले 66 किलोमीटर पर लीटर है ये 6 कलर वेरियंट में आती है 109.19 CC के इंजन का पावर 8BHP है और इसका टॉर्क 8.74 एनेम है इसका क्रेब वेट 103 केजी का है 6 रैंक पर अपने पावर और परफर्मेंस के कारण कबज़ा जमाया है अप्रीलिया SR150 है अगस्त तू साजन 16 में लॉंच की गई स्कूटर का एक सोरूम प्राइज 70,374 रुपे है इसकी टॉप स्पीड 95 किलोमीटर पर आर्स है जो की अब तक की सबसे जादर टॉप स्पी 10.80 CC है इसका मैक्सिमम पावर 10.25 बहपी और मैक्सिमम टॉर्क 11.40 एनेम है और इसका क्रेब वेट 122 केजी का है सुजूकी की स्कूटर्स भी मार्केट में काफी पॉपुलर हो रही है तो हमने नंबर फिक्त पर सुजूकी एकसेस 125 को रखा है मार्च 2016 में लॉंच हुई इस स्कूटर का एक सोरूम प्राइस 59,068 रुपीज है इसकी टॉप स्पीड जो की कंपनी क्लेम करता है 92 किलोमीटर पर आर्स है इसका माइडे 60 किलोमीटर पर लीटर का है 124 सिसी के इंजन का मैक्सिमम पाउर 8.40 बीएचपी और मैक्सिमम टॉर्क 10.20 एनम है इसका क्रेब वेट 102 केजी है यह 7 कलर वेरियंट में एविलेबल है रैंक फोर्थ पर कबज़ा जमाया है मोस्ट पॉपुलर ब्रैंड हीरो के स्कूटर ने वो है हीरो मेस्ट्रो एज सेप्टेमबर 2015 में ही लांच हो चुकी है जिसका एक्सोरूम प्राइज 55,570 रूपीज है इसकी टॉपी स्पीड 85 किलो मीटर पर आर से इसका माईलेज 51 किलो मीटर पर लीटर है यह 5 कलर्स में आती है इसमें 110 CC का इंजन है जिसका मैक्सिमम पाउर 8.31 बीएचपी और मैक् 109 kg का है अब बारी है टॉप 3 स्कूटर्स की तो थर्ड रैक पर आती है टॉप ब्रेंड होंडा की स्कूटर होंडा एक्टिवा 125 यह एपरेल 2014 में ही मार्केट में आ गई है और काफी धूम मचा रही है इसका एक्सोरूम प्राइज 61,649 रूपीज है इसकी टॉप स्पीड 85 किलो मीटर पर आर्स है इसका माइलेज 54 किलो मीटर पर लीटर का है यह 5 कलर्स में एविलेबल है इसमें 124 सिसी का इंजन है जिसका मैक्सिमम पावर 8.50 बहपी और मैक्सिमम टॉर्क 10.54 एनम है इसका क्रेब वेट 111 कजी का है 2016 सितर में सबसे जादा दिखने वाली स्कूटर टीवीज की है हमने सेकेंड रैंक पर टीवीज जूपिटर को रखा है सेप्टेमबर 2013 में ही लॉंच होई इस स्कूटर को अभी तक लोगों ने काफी पसंद किया है और लगभगिन 5817 यूनिट सोल्ड हो चुकी है इसका एक कलर्स वेरियंट में एवलेबल है 109 cc के इंजन का मैक्सिमुम पावर 7.80 bhp और मैक्सिमुम टॉर्क 8Nm है इसका क्रेब वेट 108 kg का है अपने परफोर्मेंस के कारें इंडिया में काफी पॉपुलर रही होंडा की स्कूटर तो हमने रैंक फर्स्ट पर होंडा एक्टिवा 4G को रखा है और ये अपने लूप के मामले में भी काफी अच्छी जानी जाती है फेबरी 2017 में लॉंच की गई जिसका एक्सोरूम प्राइस 55,079 रुपे है ये 7 कलर्स में एविलेबल है इसकी टॉप स्पीड 82 km पर आर्स है इसका माईले 60 km पर लीटर है इसमें 109 CC का सिंगल सिलेंडर एयर कूल इंजन है जिसका मैक्सिमम पावर 8 BHP और मैक्सिमम टॉर्क 9NM है इसका क्रेवेट 108 kg का है तो दोस्तों इन टॉप 10 स्कूटर में से आप अपने पसंदीदा स्कूटर को चुन सकते हैं बाकी आज के लिए इतना ही हम नेक्स्ट अपडेट के साथ आपसे फिर मिलेंगे तो आप अपने लाइक और कमेंट समय दीजिए और जिनोंने सब सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को एक्टिवेट कर लें ताकि हमारा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचें थैंक यू